So friends, आज संडे है और हमारे साथ अमोल, हमारे फ्रेंड, तो इनसे आप मिल चुके हैं। हम आगे चल के और 3 फ्रेंड्स को इंट्रोड्यूस कराएंगे। आज हम लोगों ने सोचा कि चलो ऐसे एक राउंड मार के आते हैं, वीकेंड राइड। थोड़ी देर पहले बारिश हुई थी और बारिश होने के बाद सभी दोस्तों का मूड हो गया कि कहीं पहाड़ों में जाके आते हैं। तो चलते हैं आगे।
टफरी करने निकल रहा है, टफरी।
तफरी, ओके, तो अमोल के लैंग्वेज में तफरी।
Good morning.
Good morning, वैसे गुड आफ्टरनून हो रहा है। तो ये आज के हमारे सेकेंड एक्टर
नमस्कार।
मिस्टर स्वानंद, और इनके बारे में आगे बताएंगे, बट इनको अभी शॉर्ट में हम बता देते हैं। हम इनको फ्लाइंग बीस्ट बोलते हैं, और बीस्ट इसलिए कि उनकी कदकाठी आप देख रहे हैं, और फ्लाइंग बीस्ट इसलिए कि वो हमेशा उड़ते हुए मिलेंगे आपको, और उड़ने से क्या मतलब है वो आगे आपको हम बताएंगे।
Yes, thanks for the lovely introduction.
So friends, आपको मिलाते हैं हमारे थर्ड एक्टर से, मिस्टर आनंद।
मिस्टर आनंद ये है सदाबहार हमारे ग्रुप के मेंबर है। ये अपने नाम की तरह हमेशा आनंदी या खुश रहते हैं और ये संतूर साबुन बहुत यूज करते हैं। इनके त्वचा से इनके उम्र का पता ही नहीं लगा पाओगे।
सो फ्रेंड्स, जो हमारा चौथा एक्टर है उसे आप पहले मिल चुके हैं, और अपने आदत के अनुसार वो आज भी लेट है। उसको आपने हमारे साइकिलिंग वाले वीडियो में देखा होगा पहले, मिस्टर आर के। तो एज यूजुअल हम वेट कर रहे हैं, देखते हैं वेट कितना लंबा होता है। हमारे आर के ये फाइनली आ गए, और ये आ गए वही हमारे लिए बड़ी बात है।
अरे बाबा,
आर के हमें बताएंगे कहाँ चलना है।
Nilkantheshwar, यस, Nilkantheshwar जाना है आज।
ओके डन, आपने बोल दिया और हमारा डेस्टिनेशन फाइनल हो गया।
मेरा वचन ही मेरा नहीं, मेरा शासन है, तो इस हिसाब से सर ने बोला तो हम चल रहे हैं Nilkantheshwar.
शासन सर ने बोला तो बोला। मतलब चल रहे। सो फ्रेंड्स, हम लोग अभी एनडीए रोड पे लग गए और हम लोग सिटी के बाहर आ गए। तो इस रास्ते पे हम लोग आते जाते रहते हैं, मैंने पहले ब्लॉग्स में भी बताया है। अभी हम लोग इसी रास्ते से आगे जाएंगे Nilkantheshwar. करीब करीब 25 किलोमीटर है यहाँ से डिस्टेंस। तो देखते हैं हम लोग कहाँ तक पहुँच पाते हैं। इरादा तो ट्रैकिंग करने का है, लेकिन अगर टाइम ज़्यादा होगा तो हम लोग नहीं जाएंगे पूरा ऊपर तक ट्रैकिंग करके, <clears throat> क्योंकि हमें इंडिया पाकिस्तान मैच भी देखना है आज।
पाकिस्तान नहीं, श्रीलंका।
माफ़ कीजिए, आज श्रीलंका है, ओवर एक्साइटमेंट में पाकिस्तान को ही कंसिडर कर लिया फाइनल में। तो बेसिकली श्रीलंका पहुंची है फाइनल में, तो श्रीलंका और इंडिया का आज फाइनल है, तो हमें जल्दी आना है रिटर्न।
Happy birthday, you're my reason to celebrate. So happy, you're me, you're my reason to celebrate. Happy birthday, you're my.
तो ये हमने कुछ नए एंगल्स किए हैं, हमारे फ्लाइंग बीस्ट ने उड़ते उड़ते कुछ शॉट्स लिए हैं। Let's see कैसे आते हैं ये।
तो फ्रेंड्स हम लोग अभी राइट टर्न ले लिए हैं और ये रास्ता जो आपको पतला सा और पहाड़ के ऊपर जाता हुआ दिख रहा है, ये nilkantheshwar की तरफ जाएगा। वैसे मैं गया नहीं हूँ कभी, अमोल ने कहा यही रास्ता है तो हमने टर्न मार लिया।
रास्ता थोड़ा कच्चा है लेकिन अच्छा है।
अच्छा है
<laughs> आप देख सकते हैं थोड़े ट्रैवलर्स हैं हमारे जैसे यहाँ पे आने वाले।
अभी, बट पता नहीं अब गाड़ी कितनी ऊपर तक जा सकती है। रोड तो खराब से खराब होता जा रहा है। Let's see. So friends हमें अभी ट्रैकिंग करनी होगी और आप जैसे देख सकते हैं कुछ सीढ़ी और कुछ उखड़े हुए रास्ते। सो फ्रेंड्स अभी अभी हमें पता चला है कि यहाँ पे जाने के लिए दो ऑप्शन है। एक तो जो मैंने दिखाया आपको ये सीढ़ी से, आगे चल के सीढ़ी नहीं है, थोड़े रास्ते हैं, और एक ये रास्ता है जो आगे शायद जाके मिल जाए। और यहाँ से ट्रैक्टर से जाने का एक ऑप्शन है। तो हमने डिसाइड किया है कि हम लोग जाते वक्त ट्रैक्टर से जाएंगे, टाइम सेविंग के लिए बेसिकली।
Happy birthday. You're my reason to celebrate, so happy.
ये लास्ट पॉइंट है ट्रैक्टर का। अब हम सब उतर गए यहाँ से और यहाँ से मंदिर का प्रीमाइस शुरू हो जाता है। चलते हैं आगे। सो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे सब देख सकते हैं, आपको बहुत सारी मूर्तियाँ दिखेंगी। मैं फर्स्ट टाइम आया हूँ यहाँ पे, तो इसका अभी डिटेल्स तो मुझे नहीं पता, बट अभी के लिए फ़िलहाल ये दिखा दूँ आपको कि हर तरफ मूर्ति ही मूर्ति। ये देखिए, ये देखिए, हर तरफ सिर्फ मूर्ति ही मूर्ति दिखेगी आपको। वाह, अमेजिंग। तो आपने मेरे लास्ट वीडियो में देखा होगा, हम लोग panshet dam गए थे, तो आप देख सकते हैं panshet dam. और ये बगल वाला दूसरा डैम लग रहा है,
Varasgaon
Varasgaon है ना। सो ये जो कौन सा लेफ्ट वाला है Varasgaon या राइट वाला है?
राइट वाला Varasgaon है, लेफ्ट वाला पानशेत रहेगा।
पक्का?
हाँ, क्योंकि वो स्ट्रक्चर दिख रहा है पानशेत पुराना मिट्टी का बना
तो ये दो डैम है, आप देख सकते हैं, Varasgaon और पानशेत। अब ये दोनों में से Varasgaon कौन सा है, पानशेत कौन सा है, ये पता नहीं, पता करके बताऊंगा आपको मैं। और ये Nilkantheshwar के टॉप पे हम लोग, और वहाँ से ये नज़ारा दिखा रहे हैं आपको। और ये जो पतली सी लाइन दिख रही है आपको रिवर की तरह, ये एक्चुअली Khadakwasla में जाता है। ये जब डैम छोड़ते हैं तो इसका पानी जाके खड़कवासला में मिल जाता है यहाँ से। हेलो, तो ये बेसिकली जो महाभारत का एक पार्ट डिपिक्ट करता है ये मूर्ति, और आप देख सकते हैं ये।
करता है। ये शकुनी है, ये दुर्योधन है, ये पांच पांडव है जो हारे हुए सब कुछ अपना। ये दूत है, यहाँ पे अच्छा खासा दूत दिखा है। वहां पे पीछे सारे राजे महाराजे, वो गांधारी, उसके बाद।
तो ये सारा महाभारत का से रिलेटेड स्टोरी लग रहा है यहाँ पर। ये नवग्रह की मूर्तियाँ हैं। Yes Amol, you are right. तो सॉरी, मुझे यहाँ का कुछ पता नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगा, बट मैं जाने के बाद डेफिनेटली इसे गूगल करूँगा।
So friends, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हर जगह बस मूर्तियां ही मूर्तियां। सो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे अष्टविनायक की मूर्तियां हैं, अष्टविनायक गणपति की मूर्तियां। बढ़ते हैं आगे मेन मंदिर की तरफ। तो फ्रेंड्स, हम बहुत दिन से सोच रहे थे Nilkantheshwar आने के लिए और ये सरप्राइज़ ही था एक्चुअली मेरे लिए, जो इतनी मूर्तियां मैंने किसी भी मंदिर में नहीं देखा है। जहाँ देखो बस मूर्तियां ही मूर्तियां। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। सो ये मंदिर से आप बाहर का वैली व्यू देख सकते हैं दोस्तों, अद्भुत। सो फ्रेंड्स, अब हम मंदिर से निकल के नीचे की तरफ जा रहे हैं। काफ़ी अच्छी जगह है। हमारे पास टाइम थोड़ा कम था इसीलिए हम लोग ट्रैक्टर पे आए। अब जाते टाइम देखते हैं ट्रैक्टर से जाते हैं या पैदल।
तो फ्रेंड्स, हम लोग मंदिर से निकलने के बाद बारिश शुरू हो गई और हम लोग कोई भी रेन गियर लेकर नहीं आए थे, ना रेनकोट था ना छतरी था, तो हम लोग भीग गए सब। कैसे कैसे मोबाइल को बचा लिया। <laughs> अब बारिश ख़त्म हो गई है तो हम लोग नीचे की तरफ ट्रैक करके जा रहे हैं और जैसे देख सकते हैं काफ़ी स्लोप है और मज़ा आ रहा है चलने में। और सामने देखिए नज़ारा, बारिश खुलने के बाद आपको हल्के हल्के क्लाउड्स दिख रहे हैं, सुपर। और आप देख सकते हैं यहाँ पे डैम का भी नज़ारा। वाह, ये देखिए सामने देखिए, अद्भुत। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग Nilkantheshwar मंदिर घूमकर पूरी ट्रैकिंग करके नीचे की तरफ आ गए हैं अपनी पार्किंग में। तो काफ़ी अच्छी जगह है, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम था तो ज़्यादा कुछ पता नहीं था क्या है ऊपर क्या नहीं है। तो मुझे लगता है यहाँ पे काफ़ी टाइम स्पेंड किया जा सकता है। क्लाइमेट भी काफ़ी अच्छा है, तो आप जैसे देख पा रहे हैं वीडियो में, हमें थोड़ी जल्दी है इसलिए हम लोग ट्रैकिंग करके ना जाके ट्रैक्टर में गए थे और आते वक्त ट्रैकिंग करके आए, भीग भी गए। अगर जल्दी नहीं होता तो थोड़ी देर और रुकते हम लोग और कुछ और फोटोग्राफी करते। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।